जय माता दी दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube के चैनल भक्ति की शक्ति में। और दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं कि गाय की सेवा करने से क्या फल प्राप्त होता है, गौ माता की सेवा से कैसे मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं। दोस्तों, गाय एक दिव्य पशु है। गाय को समस्त संसार की माँ कहा जाता है। कहते हैं कि जिस घर में गाय होती है उस घर के सभी कष्ट दूर होते हैं, उस घर में शांति बनी रहती है। धर्म ग्रंथों के अनुसार गाय में सभी देवी देवताओं का वास होता है। गाय की पूजा करने से सभी देवी देवताओं की पूजा करने के बराबर फल मिलता है। गाय पर सभी नक्षत्रों का प्रभाव होता है। कहते हैं कि गाय की रीढ़ की हड्डी में सूर्य केतु नाड़ी होती है, जो सूर्य की किरणों से प्रभावित होती है और रक्त में स्वर्णक्षार बनाती है। यही स्वर्णक्षार गाय के दूध में मिलता है और जिस कारण गाय के दूध का रंग हल्का सा पीला होता है। इसी स्वर्णक्षार के कारण गाय के दूध को अमृत के समान माना जाता है। गाय का दूध अनेक बीमारियों को दूर करता है और बौद्धिक क्षमता को बढ़ाता है। तो दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे कि गाय की पूजा करने का क्या लाभ है और क्या उपाय करने से आप अपने घर में शांति ला सकते हैं और गाय के शरीर के किस अंग को स्पर्श करने से कष्ट दूर होते हैं। शास्त्रों के अनुसार जो भी प्राणी गाय की पूजा या गाय की सेवा करता है उस पर सभी देवी देवताओं की कृपा होती है। गौ माता अपनी सेवा करने वाले के सभी कष्ट और विपत्तियों को हर देती है। गौ माता कामधेनु है और सभी दुखों को हरने वाली है। गौ माता प्राणी की हर मनोकामना को पूर्ण करने वाली है। धार्मिक ग्रंथों के अनुसार जब गाय सूर्यास्त के बाद वन से घर को लौटती है तो उसके पैरों से जो धूल उठती है वह प्राणी के सभी पापों को नष्ट कर देती है। जिस प्राणी को गुस्सा ज़्यादा आता है या वह साधारण बुद्धि वाला अर्थात दिमाग से कमज़ोर है तो उसे गाय को चारा डालना चाहिए। ऐसा करने से उसे शांति मिलती है और उसमें आत्मबल की वृद्धि होती है। गाय की सेवा करने से नवग्रह शांत रहते हैं। गाय का दान करना अति शुभ होता है। अगर आप पर मंगल का दोष हो अर्थात आपके मंगल ग्रह की दशा ठीक ना हो तो किसी ब्राह्मण या किसी गरीब व्यक्ति को गाय दान में देने से आपके मंगल की दशा ठीक होती है।
और मंगल दोष से शांति मिलती है। इसके अलावा आप पर अगर शनि भारी है, अर्थात शनि की दशा ठीक नहीं तो काली गाय दान करने से शनि की दशा ठीक हो जाती है। इसके अलावा गाय की पूजा करने से माँ लक्ष्मी प्रसन्न होती हैं और घर की आर्थिक स्थिति ठीक हो जाती है। अगर प्राणी की कोई मनोकामना हो तो गाय को हर रोज रोटी खिलाने से आपकी वह मनोकामना पूर्ण होती है। गौ माता को पानी पिलाने से सभी प्रकार के रोगों से मुक्ति मिलती है। पितृदोष दूर करने के लिए गौ माता को अमावस्या के दिन रोटी के साथ गुड़ खिलाएँ। इससे आप पर पितरों की कृपा रहती है और आपका पितृदोष दूर होता है। अगर आप गाय घर में रखते हैं तो सबसे अच्छी बात है, लेकिन अगर आप गाय नहीं रखती तो आपके द्वार पर आई गाय को बिना रोटी खिलाए ना जाने दें। घर में बनने वाली पहली रोटी अगर गाय को खिलाई जाए तो आपकी आर्थिक स्थिति बहुत अच्छी हो जाती है। गाय के गले में घंटी बांधने से बहुत लाभ मिलता है। जैसे जैसे वह घंटी बजती जाती है, माना जाता है कि गौ माता के साथ साथ सभी देवी देवताओं जिनका गाय में वास होता है, उनकी आरती होती है और आपको अच्छे परिणाम मिलते हैं। तो दोस्तों, चलिए अब आपको बताती हैं कि गाय के किस अंग को छूने से आपको मनवांछित फलों की प्राप्ति होती है। तो दोस्तों, गाय की पीठ पर एक उभरा हुआ कुबड़ होता है। उस कुबड़ में सूर्य केतु नाड़ी होती है। इस कुबड़ को छूने से अर्थात रोज सुबह गौ माता के इस कुबड़ पर हाथ फेरने से प्राणी की सभी मनोकामनाएँ पूर्ण होती हैं और उसकी आर्थिक समस्याएँ दूर होती हैं। इस कुबड़ को छूने से गरीबी का नाश होता है। अगर आपके घर के द्वार पर गौ माता आती है तो आप समझ जाएँ कि आपके अच्छे दिन आने वाले हैं। गौ माता उसी घर में आती है, यहाँ साफ मन वाले लोगों का निवास होता है। तो दोस्तों, सच्चे मन से जो कोई भी गौ माता की सेवा करता है, उसकी सभी मनोकामनाएँ पूर्ण होती हैं। गाय की सेवा से रास्ते में आने वाली सभी मुश्किलों का निवारण हो जाता है। तो दोस्तों, अगर आप गौ माता की पूजा के या सेवा के विषय में कुछ और जानकारी चाहते हैं तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। साथ ही साथ वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें और हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए इसे अभी सब्सक्राइब करें और नीचे दिए गए बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको हमारी आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। जय माता दी।